गलत तब हुआ जब एक प्रोटेस्टर ने खुद पर आग लगा ली। देवियों और सज्जनों, स्वागत है आप सबका Khatabook के इस मंच पर। तो आज हम बात करने वाले हैं उस शख्स के बारे में जिसका नाम है शहंशाह। जी हां, अमिताभ बच्चन, बिग बी की जिंदगी की उस सबसे बड़ी गलती के बारे में जो उन्हें लगभग ले ही डूबी थी। Amitabh Bachchan corporation limited. Amitabh Bachchan ने 1996 में इस कंपनी की शुरुआत की थी, लेकिन ऐसा क्या हुआ जिसने इस प्रॉफिट मेकिंग कंपनी को दिवालिया बना दिया। बात शुरू करते हैं 90 के दौर की। ये वो टाइम था जब बच्चन अपने करियर के सबसे बढ़िया दौर में थे। इसी के दौरान उन्होंने डिसाइड किया बिजनेस में एंट्री मारने का। 1984 में पॉलिटिक्स में तो हाथ आजमा ही चुके थे, तो सोचा कि क्यों ना बिजनेस भी ट्राई कर लिया जाए। ABCL की शुरुआत हुई थी 150 एम्प्लॉइज से और इसका काम film production, film distribution, song production और इवेंट मैनेजमेंट का था। देख भाई देख, इस कंपनी का सबसे पहला प्रोडक्ट था। मुझे तो नाम सुनकर ही पुराना वक्त याद आ गया। सीरियल बढ़िया था और इसीलिए ऑडियंस ने पसंद भी बहुत किया था। आपको याद है कोई इसका कैरेक्टर? याद है तो आइए जरा कमेंट सेक्शन में इस बारे में थोड़ी चर्चा की जाए। इसके बाद कुछ फिल्में भी आई थी, जैसे तेरे मेरे सपने, जिसमें अरशद वारसी और चंद्रचूर सिंह ने भी काम किया था। ABCL ने काफी हिट फिल्म्स के लिए संगीत और गाने भी प्रोड्यूस किए। इनमें मेरी फेवरेट अजय देवगन की दिल जले और सुनील शेट्टी की रक्षक थी। वो रक्षक का गाना था सुंदरा सुंदरा, याद है आपको? और दिल जले का हो नहीं सकता हो नहीं सकता, आज तक याद है मुझे। बॉम्बे फिल्म अगर आपको याद हो तो उसके भी हिंदी भाषा के राइट्स ABCL ने ही खरीदे थे। सब कुछ ABCL के लिए बहुत बढ़िया चल रहा था। एक साल में ABCL ने 16 करोड़ रुपए का प्रॉफिट कमाया था। तब के 16 करोड़ रुपए की कीमत आज के 90 करोड़ के बराबर है। और किसी नई कंपनी का इतने कम समय में इतना अच्छा प्रॉफिट कमाना कोई छोटी बात नहीं है। अब जब सब इतना अच्छा चल रहा था तो ऐसा क्या हुआ जिसने इस सिचुएशन को पूरा उल्टा कर दिया? वो था 1996 का मिस वर्ल्ड। इस साल वो ब्रिटिश कंपनी जो मिस वर्ल्ड इवेंट को ऑर्गेनाइज करवाती थी, उसने ABCL को भारत में ये इवेंट ऑर्गेनाइज करवाने के लिए अप्रोच किया।
इवेंट होने के 4 महीने पहले। अब बच्चन साहब तो कॉन्फिडेंट थे, उन्होंने प्रस्ताव एक्सेप्ट कर लिया और सिर्फ एक्सेप्ट ही नहीं किया, खुले हाथों से एक्सेप्ट कर लिया। कंपनी का इस इवेंट में होने वाला खर्चा का एस्टिमेट था लगभग $2 मिलियन। ABCL ने खर्च किए 5 मिलियन। अब इवेंट का प्रमोशन करने के लिए भी तैयारियां शुरू हो गई। अमिताभ बच्चन ने नॉर्थ अमेरिका तक में जाकर शोज किए। वो चाहते थे कि ये इवेंट सफल हो क्योंकि उनकी उम्मीदों के साथ इस इवेंट पर उनका फ्यूचर भी टिका था। ABCL और अमिताभ बच्चन ने अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ी इस इवेंट को एक सक्सेस बनाने के लिए। लेकिन आपको चाहें और वो आपको मिल भी जाए, <laughs> ऐसा सिर्फ फिल्मों में होता है, असल जिंदगी में बात कुछ और है। इस कड़वी सच्चाई का सामना बच्चन साहब जल्द ही करने वाले थे। जैसे ही लोगों को पता चला कि बैंगलोर में मिस इंडिया का ये इवेंट होने वाला है, लोगों ने प्रोटेस्ट शुरू कर दिए। भारतीय संस्कृति का हवाला देकर जनता ने इसके खिलाफ मोर्चा खोल दिया। यहां तक तो तब भी ठीक था, गलत तब हुआ जब एक प्रोटेस्टर ने खुद पर आग लगा ली। बस फिर क्या था, स्पॉन्सर ने इस इवेंट से अपना हाथ खींचना शुरू कर दिया और ये इवेंट फ्लॉप हो गया। इसके बाद ABCL ने कुछ और फिल्में भी बनाई जैसे मेजर साहब और मृत्युदाता, लेकिन ये भी नहीं चली। एक समय ऐसा आया जब सदी के महानायक अमिताभ बच्चन पे 90 करोड़ रुपए से ज्यादा की देनदारी हो गई थी। उनका बंगला जिसमें वो आज भी रहते हैं बिकने की कगार पर पहुंच गया था। उनके पास अपने एम्प्लॉयज की सैलरी देने के पैसे तक नहीं बचे थे। इन सब चीजों के चलते 1999 में BIFR ने ABCL को एक सिक कंपनी डिक्लेयर कर दिया। लेकिन किस्मत बदलते हुए भी वक्त नहीं लगता और बच्चन जी के साथ भी ऐसा ही हुआ। लेकिन ये बताने से पहले अगर अभी तक आपको ये वीडियो पसंद आया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दो। हम आपको समय समय पर आपका बिजनेस बढ़ाने की बढ़िया टिप्स देते रहेंगे। Khatabook के साथ अब बिजनेस करना होगा आसान। तो हाँ, अब सन 2000 में आई फिल्म मोहब्बतें, इसमें बिग बी ने जो किरदार निभाया वो पहले बोमन ईरानी को जाना था। अब किस्मत कहो या कुछ और, इस मूवी के बाद अमिताभ बच्चन ने फिर कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा, क्योंकि इसके बाद नंबर आए टेलीविजन जगत के अब तक के सबसे बड़े और सबसे चहीते रियलिटी शो का, kaun banega crorepati. वो KBC ही था जिसने बिग बी की डूबती हुई नैया पार लगाई और ऐसी लगाई कि जो अमिताभ बच्चन एक दौर में दिवालिया ही हो गए थे, उनकी आज की तारीख में 430 मिलियन डॉलर्स की कुल नेटवर्थ है।
इस कहानी से सबसे बड़ी सीख जो मुझे लगती है वो यही होगी कि चाहे वक्त कितना भी बुरा क्यों ना चल रहा हो, निकल ही जाता है। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही दोस्तों। और हाँ, अगर आप सब भाई लोग जानना चाहते हो कि इंडिया में खोलने के लिए कौन से रिटेल बिजनेसेस बेस्ट होंगे तो अगली वीडियो का इंतजार जरूर करें। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और कमेंट्स में बताओ कि आप अगले वीडियोस में क्या देखना पसंद करोगे। नमस्कार।